बगवान को भोग लगाने लगें तो मैसूस करें कि बगवान ने खाना खाया, बगवान ने भोग लगाया स्वामी रामक्रिशन परमंस देव जी को याद करें, पहले वो खुद खाना खाते थे, फिर मां को खलाते थे नियमों के उल्ट था, सब लोग नराज हुए, तो उनने कहा मेरी मां को जहर चला जाये तो, कोई खाना गल्ट खला दे तो वो सच में देखा, कि मां उनके हाथ से खाना खाती थी, हमारे हाथों से भी मां खालेगी, आप भोग लगाने वारे बनें उसको, कैसा भी हो, वो चांदी की थाली में होगा, सोने की थाली में होगा, वो एक पत्ते की उपर ऐसे रख दो के खालेगी वो, पर जहां से भाव चड़ाएं तो माँ को माँ जैसे हमारे फूलों से परसन हो रही है न आप देखें कितनी करपा होती है कितनी करपा होती है